अस्सलाम वालेकुम जी, हैप्पी मंडे। भाई आज तो सबने कामों पर जाना है और आज बड़ा इंटरेस्टिंग दिन भी है। वो इसलिए क्योंकि आपको पता है कि आ, काली भेड़ों से काले भूंड तक का सफ़र, पाकिस्तान की सियासत यहाँ तक आ गई है कि काली भेड़ों के बारे में डिस्कशन हो रही है, काले भूंडों के बारे में डिस्कशन हो रही है। और भूंडों का तो मसला ये है ना कि वो तो ख़ुद अपने आप को कह रहे हैं कि हम हैं भूंड, हम हैं बम्बल बी, हमें बोलो जी, है हमें जो है वो काली भेड़ें ना बोलें, हमें काले भूंड बोलें। खैर ये जो पूरा मामला है इसकी तफसीलात हम आप तक पहुंचाएंगे। साथ ही साथ imran khan साहब जो है ना, जो मुनज़्ज़म तरीके से पाकिस्तान के ऊपर अटैक करते हैं, और बड़ी अजीब व गरीब सी बात है कि इन जैसे लोगों को भी साथी मिल जाते हैं। असल में वो इनके साथी नहीं हैं, असल में वो पाकिस्तान के मुखालिफ हैं। सो दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है ना, ये वो वाली सूरत हाल है। और imran khan का नया साथी कौन है और ये क्यों उनको नया साथी मिला है, और उनकी भी खूब दुर्गत बननी है। बननी बचना किसी ने नहीं है, ये आप लिख के रख लें, बचना किसी ने नहीं है। जी का जाना ठहर गया, सुबह गया या शाम गया, ये वो वाली सूरत हाल है। तो मैंने कहा कि जी सबसे पहले मैं आप लोगों से मुखातिब हो जाऊँ आज मंडे को सुबह सुबह ही, क्योंकि अब मैं हम यहाँ से निकल जाएंगे बाय रोड इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह के फ़ज़ल करम से अल्लाह ताला अपनी हिफ्ज़ ईमान में रखे, हम बख़ैर आफ़ियत जो है वो लाहौर की तरफ रवा दवा होंगे और वहाँ पहुँचेंगे। और यही कोशिश होगी कि कल जो हम पहली वीडियो आपके साथ करें तो वो हम लाहौर से ही करें। एनीवेज़ अभी मैं आपको ये ज़रूर बता दूँ कि <laughs> जो imran khan साहब है ना, वो जिन ऊंची हवाओं में है ना, उनकी वो जो हवा है ना, वो निकालने का फ़ैसला आपको पता है कि हो ही गया है और वो दिन करीब आ गए हैं। तो मसला ये है कि 9 मई 2023 के बाद 27 मई 2024 को जो imran khan ने भरपूर कोशिश के साथ, पूरी प्लानिंग के साथ पाकिस्तान की नस्ल को फ़ौज के ख़िलाफ़ भड़काने की कोशिश की, वो जो प्लानिंग थी वो 27 मई को एक ट्वीट के ज़रिए की गई। वही शेख मुजीब जब उनको याद आ गए, मतलब वेला बंदा है, वेला बंदा जेल में बैठा हुआ क्या करेगा, या तो जेल की इंतज़ामिया के साथ लड़ाई करेगा या फिर साजिशी अनासर, ये साजिशी थ्योरीज ही निकालता रहेगा, ये साजिशें ही घड़ते रहेंगे। तो वेला है तो और कुछ काम है ही नहीं करने के लिए, तो क्या करे। अब कितने बंदा कितनी एक्सरसाइज कर लेगा, मतलब एक्सरसाइज कर करके मुंह लटक गया, जिस्म भी इतना अधमुआ सा हुआ हुआ है। वो तस्वीर नहीं आपने देखी थी जो आई है, हाँ? वो अलग बात है कि आधी दुनिया जो है बकौल imran khan के, बकौल पीटीआई के, बकौल यूथिया ब्रिगेड के, कि वो हल्के नीले रंग की कमीज़ के ऊपर मर मिटी थी, वो हल्के नीले रंग की कमीज़ का ही हैशटैग बन गया था। तो ये जो हैशटैग Ghaddar kon है, ये जो हैशटैग इन्होंने चलाया है ना, उसका जवाब मैं आपको दूंगी कि गद्दार कौन है। वो पता चल गया, पूरी दुनिया को पता चल गया, पूरे कौम को पता चल गया कि गद्दार कौन है। तो इसके बारे में मैं आपको अपडेट करती हूँ इसी वीडियो के अंदर, बस मेरे साथ रहिएगा। अच्छा जी, पूरी प्लानिंग होती है और 27 मई को एक ट्वीट की जाती है कि पाकिस्तान कैसे टूटा था 1971 में, और साथ ये लिखा जाता है कि कौम फैसला करे कि कौन गद्दार था, उस वक्त के जनरल याह्या गद्दार थे या शेख मुजीब गद्दार थे। ये हैशटैग Ghaddar kon hai, ये बेसिकली ये आग वहाँ से लगी है, ये तीली इस वजह से लगाई गई है। उसके बाद जी पीटीआई में खलबली मच जाती है कि डिफेंड करना है, ओन करना है, भागना है, छुपना है, क्या करना है। अब कुछ लोग जो हैं वो डर गए और कुछ लोग डट गए। जो डर गए हैं ना लोग, वो तो वो लोग हैं जो कि पार्लियामेंट में हैं, और जो डट गए हैं ना वो वो लोग हैं जो कि जिनका कुछ रिस्क पे नहीं है, जिनका कुछ स्टेक पर नहीं है, ठीक है। सबसे बड़ी बात, हैरान कुन बात, गौर से सुननी है आपने इस बात को, हैरान कुन बात यह है कि arif alvi, जी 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 जी, वही दांत सही करने वाली सरकार है, दंदा वाली सरकार, वही जो arif alvi हैं वो सामने आते हैं और कहते हैं कि imran khan ने ट्वीट कर दी, सिर्फ यही तो बोला है कि हमूदुर रहमान कमीशन को पढ़ लें और हमूदुर रहमान कमीशन को पब्लिक किया जाए और उसको पढ़ा जाए, तो इसमें कौन सी गद्दारी की बात आ गई? ये वो शख्स है arif alvi जो कि मुल्क के 5 साल फ़ौज के सुप्रीम कमांडर रहे हैं, और इनकी ये सोच है, ये घटिया सोच है। तो अब ये जो कह रहे हैं ना कि गद्दारी क्या है और इसमें क्या गलत कह दिया imran khan ने, तो मैं बहुत ही मोहतरम arif alvi साहब को मैं बताऊंगी, मैं बताती हूँ कि इसमें गद्दारी क्या है, गद्दार कौन है। आप हैशटैग चला रहे हैं, पूरी दुनिया से पूछ रहे हैं गद्दार कौन है, पूरी दुनिया से पूछने की ज़रूरत नहीं थी, आप मुझसे पूछ लेते मैं आपको बता देती कि गद्दार कौन है। आप गद्दार हैं, imran khan गद्दार है। ये जो आप अपनी लॉयल्टी दिखा रहे हैं ना, क्योंकि आपको सदर का चस्का लग गया है, आपको चस्का लग गया है, आपको ऐवान सदर मिला था, आपको प्रोटोकॉल मिला था, आप सुप्रीम कमांडर थे पाकिस्तान की अफवाज के, तो आपको चस्के लग गए हैं इस प्रोटोकॉल के। imran khan साहब वज़ीर आज़म थे, उनको लग गए चस्के कि ये तो भाई पांचों उंगलियां घी में सर कढ़ाई में होती हैं, क्योंकि imran khan साहब ने तो वज़ीर आज़म बन के कोई काम भी नहीं किया ना, उन्होंने तो सारा काम, उन्होंने तो आगे बाजवा साहब को रखा हुआ था सारे काम करने के लिए, और पार्लियामेंट के सारे काम कर्नल करते थे, और बाकी जो वो है अपनी अपोजिशन यानी नून लीग और पीपल्स पार्टी को दीवार से लगाने के लिए उन्होंने जनरल फैज़ को रखा हुआ था। तो imran khan के लिए तो फूलों की सेज थी वजारत उज़्मा। तो imran khan हो या कौन हो जी, ये arif alvi साहब, ये, ये है गद्दार, क्योंकि इनको इनके ओहदे वापस चाहिए। और लेकिन, लेकिन गलती क्या हो रही है और गलत फहमी जो है वो ये हो रही है, और खुश फहमी या कह लें कि इनको ये हो रही है कि ये दुखती रग पर हाथ रखकर इनको ब्लैकमेल कर लेंगे।
ये दुखती राग रग पर हाथ रख के जनरल आसिम मुनीर से अपनी बात मनवा लेंगे। ओवर my dead body, ये मैसेज है भाई, ओवर my dead body, सवाल ही पैदा नहीं होता, my foot, ये मैसेज है, ठेंगा मिलेगा आपको। एनीवेज जी, तिरपन साल के बाद, 53 इयर्स के बाद इन जो आज़ादी की जंग लड़ने वाले, बकौल इनके, ये जो बड़े इनकलाबी लोग हैं, arif alvi इनकलाबी, imran khan इनकलाबी हैं, 53 इयर्स के बाद इनको याद आया कि इनको हमूदुर रहमान कमीशन का कुछ करना है, इनको शेख मुजीब को मुहिब्ब वतन और जनरल याहिया को इनको गद्दार कहना है। इनको तिरपन साल के बाद याद आया कि इनको पाकिस्तान की आवाम को ये बताना है कि जैसे 1971 में अवाम के मैंडेट पर डाका मारा गया, तो 1971 का आपने बताना है तो 2018 का भी तो बताएं। 2018 का नहीं बताएंगे कि कैसे अवाम के मैंडेट पे डाका मारा गया, कैसे आरटीएस बिठाया गया, कैसे आप और आपके सहूलतकारों ने अवाम को मामू बनाया, वोट किसी और को डला और वज़ीर आज़म कोई और बन गया है, तब नहीं कुछ हुआ था। खैर ज़ाहिर बात है, जैसे मैं पहले बता चुकी हूँ, वेले हैं, कोई मसला नहीं है। महमूदुर रहमान कमीशन ये करना चाहते हैं, उन्होंने क्या नाम है उनका, इरफान सिद्दीकी साहब, उन्होंने बड़ी अच्छी सजेशन दी है। उन्होंने कहा है कि भाई हमूदुर रहमान कमीशन जो है उसकी जो रिपोर्ट है आप क्यों नहीं खैबर पख्तूनख्वा में निसाब में शामिल करते? हाँ, उसको पढ़ने में तो कोई बुराई नहीं है, पर मसला ये है कि तिरपन साल के बाद ऐसे टाइम पर जब ये इनकलाबी बने हुए हैं, ऐसे टाइम पर जब इनको ये आग लगी हुई है कि हमें किसी तरह हुकूमत में वापस आना है, हमें किसी तरह फौज से बात करनी है, हमें किसी तरह जनरल आसिम मुनीर के साथ बात करनी है, इन्होंने इस चीज़ को निकाला, इकहत्तर की इस बुरे वाक़े को निकाला और फौज को मलाइन करने के लिए, फौज को नीचा दिखाने के लिए इनको कहा, इनका बच्चा बच्चा जानता है, अंदर से imran khan की रग रग वाकिफ है, arif alvi की रग रग वाकिफ है। मैं तो उसी वक्त ही कह रही थी कि arif alvi को निकालो, इसको हटाओ सदारत से, ये इस काबिल नहीं है बंदा। arif alvi की रग रग जानती है कि जो मौजूदा एस्टैब्लिशमेंट, जो मौजूदा फौजी हैं, मुझे बताएं जनरल आसिम मुनीर का क्या लेना देना 1971 से, मुझे बताइए ये जो इसको फर्द वाहिद की जंग कर रहे हैं ना, जो इसको पर्सनल स्पेसिफिक जंग कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? क्योंकि 1971 का जिक्र करेंगे तो उसको 1971 को 2024 के इंतखाब से जोड़ेंगे, जबरदस्ती का, धक्के से। जनरल याहिया को ये जनरल आसिम मुनीर से जोड़ेंगे, हालांकि इनका बच्चा जानता है, बच्चा बच्चा इनके आगे नस्लें जानती हैं कि यार जनरल आसिम मुनीर का 1971 से क्या लेना देना। और ये अपने आप को मुजीबुर रहमान से जोड़ेंगे, क्यों? क्योंकि शेख मुजीब जो है वो एक अलग मुल्क बनाने में कामयाब हो गया था, तो ये क्या चाहते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा को अलग कर लें, वो हिस्सा अलग कर लें, पाकिस्तान का हिस्सा अलग कर लें, ये कभी नहीं हो सकता।
तो ये जो गद्दार है ये imran khan और उनके वो साथी हैं जो कि उन्नीस सौ इकहत्तर का घटिया दो नंबर बयानिया, झूठा बयानिया, गलत टाइम पर और गलत लोगों के साथ कंपेयर करके उसको जो है आ, वो इस्तेमाल कर रहे हैं। The fall of Dhaka इनको याद आ गया। What a fall imran khan साहब, what a fall, what a shame for you. क्या आपको उन्नीस सौ इकहत्तर का जो फॉल ऑफ ढाका है वो फिफ्टी थ्री ईयर्स के बाद याद आया? आपको अपनी हुकूमत में याद करते ना चार साल, जब आपने चार साल हुकूमत की थी तब आप इसकी कमीशन को, इसकी रिपोर्ट को पब्लिक कर लेते, बल्कि आपके साथ तो बड़ा अच्छा, आप बाजवा साहब भी आपके साथ बिल्कुल टिच बटन की जोड़ी की तरह सेट थे, जनरल फैज़ भी आपके साथ टिच बटन की जोड़ी की तरह सेट थे, तो आपको क्या प्रॉब्लम थी, आप उस वक्त कर लेते। लेकिन मसला क्या है कि उस वक्त क्योंकि इनकी फ़ौज के साथ बन रही थी, फ़ौज इनके साथ थी, तो फ़ौज जो है वो बहुत अच्छी थी। जनरल बाजवा कौम के बाप थे, जो जो, जो जनरल फैज़ हमीद थे उनसे ये फैज़याब होते रहते थे, तो उनको बड़े अच्छे लगते थे। अब क्योंकि फ़ौज इंटरफेयर नहीं कर रही है, क्योंकि फ़ौज इनका साथ नहीं दे रही है, क्योंकि फ़ौज सियासत में आना नहीं चाहती है, तो अब इनको फ़ौज बुरी लग रही है, अब इनको फ़ौज गद्दार लग रही है। असल बात जो कि बहुत बड़े बड़े लोग भी नहीं कर रहे हैं, असल बात यह है कि ये पाकिस्तान की फ़ौज को गद्दार साबित करना चाहते हैं, जो कि कर नहीं पाएंगे, कर नहीं पाएंगे, लेकिन साबित करना। हैशटैग Ghaddar kon है, उस ट्वीट के नीचे अगर आप कमेंट्स जाके पढ़ें, मैं यहाँ पे वो कमेंट नहीं पढ़ूंगी क्योंकि मैं उस तरह के गंदी ज़हनियत के लोगों को, बदतमीज़ लोगों को, ऐसे लोग जो कि एजेंडा पे काम कर रहे हैं, ऐसे लोग जो कि पाकिस्तान के अगेंस्ट काम कर रहे हैं, मैं उनको रत्ती भर भी स्पेस नहीं देना चाहती। लेकिन हैशटैग Ghaddar kon है, आप ट्विटर पे जाके उसके नीचे देखें तो जितनी भी कौम में यूथ है, जितनी भी यूथिया ब्रिगेड है, इनका यूथियापन ख़त्म नहीं हो रहा। ये वहाँ पर फौज के बारे में ऐसी ऐसी बातें कर रहे हैं, ऐसी ऐसी बातें लिख रहे हैं, और ख़ास तौर पे वो लोग जो कि मुल्क से बाहर बैठे हैं, सात समंदर पर, भाई इतने इतने तुम लोग बहादुर हो, इतने तुम लोगों के अंदर जो है तप्पड़ है, गुर्दा है, मादा है, तो भाई पाकिस्तान आओ ना, पाकिस्तान आओ और आकर ये हरकतें करो। और हाँ, बहादुरी से याद आया, वो जो आप लोग बड़ा कहते हैं कि जी imran khan साहब बड़े बहादुर है, डट के खड़ा है कप्तान। imran khan जैसा डरपोक आदमी, बुज़दिल आदमी, जिसकी एक्चुअली टांगे कांपती हैं, बिल्कुल उस जैसा आदमी डरपोक और टांगे कांपने वाला कोई और हो ही नहीं सकता। मैं खैर कुछ और कहने लगी थी, फिर मैंने कहा नहीं जी कुछ ज़्यादा ही गलत हो जाएगा, हम उस लेवल पर नहीं जा सकते जिस लेवल के ऊपर imran khan साहब जो है वो मुल्क के ख़िलाफ़ गए में हैं। पहले पूरे मुनज़्ज़म तरीके से नौ मई किया जाता है दो हज़ार तेईस को, ठीक है, पूरी प्रॉपर प्लानिंग के साथ ट्रेनिंग दी जाती है लोगों को, सबको इंस्ट्रक्शंस दी जाती हैं। उसके बाद कानूनी तौर पे, अब आप इनका प्लान समझे, कानूनी तौर पे फिर छुपा जाता है कि मैं तो जेल में था, हाँ याद है ना गुड टू सी हुआ था, मैं तो जेल में था, तो मुझे क्या पता कि बाहर अवाम ने, पब्लिक ने क्या किया, और अगर ऐसा कर दिया तो भाई मुझे अगवा करेंगे तो ऐसे ही करेंगे ना, benefit of doubt legal grounds पे। ये ड्रामेबाजी है। इतने इतने डरपोक हैं imran khan साहब, इतने बुज़दिल है फिर अब ये कर लिया उन्नीस सौ इकहत्तर वाला है हमूदुर रहमान कमीशन, ये शेख मुजीब। तो अब इसके बारे में भी एक बयानिया साथ साथ पैरेलल एक बयानिया साथ साथ चला रहे हैं कि मैं तो जेल में था, मैं तो खुद नहीं ट्वीट करता, मैं तो खुद तो नहीं करता ट्वीट, अब मुझे क्या पता किसने ट्वीट कर दिया। imran khan साहब हर ट्वीट थोड़ी ना पढ़ते हैं। अब जैन कुरैशी कह रहा है कि हर ट्वीट imran khan साहब के थ्रू, गौहर खान कह रहे हैं कि भाई वो हर किस्म का कंटेंट नहीं पढ़ते ट्वीट का। सो साथ में रंगबाजियां side by side imran khan और पीटीआई ने जारी, वही टेक्निकल ग्राउंड्स पे कि जब अदालतों में मामला जाए तो 9 मई की तरह जिस तरह बेनिफिट ऑफ डाउट दिया जाता है उसी तरह इस मामले में भी बेनिफिट ऑफ डाउट दिया जाए, लेकिन नहीं देना इनको बेनिफिट ऑफ डाउट, जो चाहे मर्जी हो जाए नहीं देना। ये एहसान फरामोश लोग हैं, एहसान फरामोश। Qazi faez isa साहब के ख़िलाफ़ क्या क्या कुछ उन्होंने नहीं किया। जब अभी ये दो तीन दिन पहले ये जब गए हैं वीडियो लिंक के ज़रिए, तो Qazi faez isa साहब से कहा ना मुझे पाँच मिनट दे दें, हाथ खड़ा करके पाँच मिनट दे दें। काजी साहब ने पाँच मिनट दे दिए। पाँच मिनट के लिए जो उन्होंने रोने रोए अपने, जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बातें की कि जी मेरे साथ ये भी गलत हो गया, इलेक्शन भी गलत हो गया, मुलाकातें भी नहीं होती, झूठो झूठ, इतना एक बात भी जिसमें उन्होंने सच बोली हो, ठीक है। उसके बाद कहा जी मुझे हारिस साहब दे दें, क्या ख्वाजा हारिस जो वकील है, Qazi faez isa साहब ने कहा दे दिया आपको, ये ले जी जाए जी ले लें आप वकील ले लें। और फिर उसके बाद अब पूरी पीटीआई फिर से Qazi faez isa के पीछे पड़ गई है। मसला ये है कि ये इसलिए Qazi faez isa साहब के ख़िलाफ़ पड़े हैं कि जी सीधी सी बात है कि पीटीआई का कोई भी जो केस है ना वो Qazi faez isa में ना, भाई क्यों ना बैठे, क्यों ना बैठे, सब लोगों ने बर्दाश्त किया है ना, बंदियाल ग्रुप भी तो बर्दाश्त किया था ना, जो चीफ जस्टिस साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल को भी तो बर्दाश्त किया था ना, जो खुद ही सब कुछ करते थे, अपनी सासों की ऑडियो ऑडियो लीक हो जाती है, हाय राफिया अब क्या होगा, उसके ऊपर भी खुद बैठ गए हैं। कोई इज्जत नाम की चीज़, कोई गैरत नाम की चीज़ है कि नहीं है? इनको तो पूरा का पूरा वो बंदियाली ग्रुप चाहिए था। और उस टाइम पे Qazi faez isa साहब को हाँ क्लरिकल काम पे लगाया हुआ था, दफ्तरी काम पे, लिखत पढ़त करने पे, भाई जज उनको शामिल ही नहीं करते थे किसी बेंच में। तो मसला ये है कि इनको पता है कि Qazi faez isa is a no nonsense person, इनको पता है कि Qazi faez isa by the book चलने वाला है, इनको ये भी पता है कि Qazi faez isa के मौजूदगी में हमारे वो प्लान कामयाब नहीं हो सकते जो बंदियाली ग्रुप के टाइम पर होते थे, तो इनको तो बंदियाली ग्रुप चाहिए, इनको जो है काली भूंडे पसंद हैं, इनको काली भूंडे चाहिए। अब मसला ये है कि आज अब से थोड़ी देर में हम समात होनी है और वही मसला है कि जो सीधी सी बात है काली भेड़ों से वर्सेस काली भूंडे। तो पॉइंट ये है कि Qazi faez isa साहब बा मुकाबला काली भूंडे, क्योंकि Qazi faez isa साहब ही अब इसका कोई तरीका निकाल सकते हैं। देखें।
मुश्किल के साथ ना आसानी भी होती है, जहाँ प्रॉब्लम होती है ना वहाँ पर उसका सोल्यूशन भी होता है। अब ये प्रॉब्लम है, पीटीआई प्रॉब्लम है, इनकी हर पिटिशन प्रॉब्लम है, हर एक के अंदर इनका फरमाइशी प्रोग्राम चलता रहता है, अब ये नहीं चाहिए, अब वो नहीं चाहिए, भाई काजी साहब इनको नहीं चाहिए। जब बंदियाल साहब थे और जब इनका पूरा ग्रुप था, ग्रुप जब उस पर नाम आता था ना जजों के कि भाई ये तीन रुकनी बेंच ये बना है, पांच रुकनी बेंच ये बना है, छः रुकनी बेंच ये बना है, सात रुकनी बेंच ये बना है, जो भी व्हाटएवर, वो बेंच के नाम देख के पता चल जाता था ओ जी मामे हो, ए फैसला तो एन जाएगा, सीधी सी बात है। तो अब ये काजी फाइज को हटा करके ये चाहते हैं कि जो बाकी इनका जो पूरा वो है ना आ, फुल कोर्ट और बाकी जो बेंच है और जो बाकी मेंबर्स हैं उनसे ये बैलेंस हो जाएगा। बैलेंस कैसे हो जाएगा? इनके हक में हो जाएगा। तो इस वजह से ये अभी भी वो फर्द वाहिद को टारगेट करने का जो इनकी स्ट्रैटेजी है वो नहीं छोड़ रहे हैं। एक फर्द वाहिद कौन? जनरल आसिम मुनीर साहब, एक उनको टारगेट करो। दूसरा फर्द वाहिद कौन? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कौन? काजी फाइज ईसा साहब, उनको टारगेट करो। और ये दोनों भाई अल्लाह की, वैसे अल्लाह की शान देखें, अल्लाह की शान देखें कि क्या कमाल किस्म के ये दोनों हजरात हैं कि इनके ख़िलाफ़ पीटीआई ने वो वो साजिशें कर दी दोनों के लिए कि ना जनरल आसिम आर्मी चीफ बन सके, ना काजी फाइज ईसा चीफ जस्टिस बन सके। वो जनरल आसिम को फौज से निकलवाना चाहते थे, काजी फाइज ईसा को जज से भी हटाना चाहते थे कि ये supremecourt के चीफ जस्टिस का ये तो जज भी ना रहे। फिर उसके बाद जब आ गए, जब काजी फाइज ईसा साहब चीफ जस्टिस बन गए, इनके साथ लड़के इनको शिकस्त दे करके वो भोंडा रेफरेंस उड़ गया और वहां से जनरल आसिम मुनीर साहब जब आर्मी चीफ बन गए तो फिर भी इनके खिलाफ साजिशें, फिर भी इनके खिलाफ कैंपेनिंग है, फिर भी इनके खिलाफ मुनज़्ज़म कैंपेनिंग हैशटैग्स के साथ नीचे अब तमाम लोगों को उकसा करके उनसे कमेंटिंग कराई गई। लेकिन भाई कमाल है भाई शेर के बच्चे, दोनों के दोनों अपनी अपनी जगह पर डटे हुए हैं। लेकिन क्योंकि काजी फाइज ईसा साहब के पास वक्त कम है, अभी छुट्टियाँ शुरू हो जानी हैं और फिर उसके बाद उनका टेन्योर ख़त्म हो जाना है, तो मैं ये समझती हूँ कि काजी साहब जो है ना, इनकी बड़ी मेहरबानी और इनका बड़ा ये कमाल काम होगा कि अगर ये जो काली भूंडे हैं ना उनको सही सबक सिखा जाए सीरियसली, और ये कर सकते हैं। उधर से जनरल आसिम मुनीर साहब का बड़ा ज़बरदस्त ये कमाल होगा कि बिल्कुल वो पीटीआई को इंगेज नहीं कर रहे हैं मुज़ाकरात के लिए, उन्होंने करना ही नहीं है, उन्होंने सीधी तरह भाई जो करना है आपस में सियासतदान करें। लेकिन जो जनरल आसिम मुनीर साहब की बेंचेस में, जो इस्टेब्लिशमेंट के अंदर वो काली भूंडे हैं ना, जो कि इनको सपोर्ट कर रही हैं, मुल्क दुश्मन अनासर को सपोर्ट कर रही हैं, imran khan को सपोर्ट कर रही हैं, arif alvi को सपोर्ट कर रही हैं, इनके फॉलोअर्स को जो है वो प्रोटेक्ट कर रही है और सहूलतकारी दे रही है, ये उनके ख़िलाफ़ अगर ये काम शुरू कर दें तो मैं समझती हूँ कि भाई पाकिस्तान को आगे जाने से कोई नहीं रोक सकता और imran khan और यूथिया ब्रिगेड पाकिस्तान का कुछ नहीं, कभी भी नहीं बिगाड़ सकती इंशाअल्लाह ताला। अभी के लिए इतना ही। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आपसे अगली वीडियो में मिलते हैं।